गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर Shri Vedanta Academy पे। मैं सौरभ नामदेव। आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसे हम कहेंगे Foodprocessing, मतलब khadya prasanskaran। Foodprocessing या khadya prasanskaran जो है, इस चैप्टर को पढ़ने के पहले एक बेसिक चीज़ आप समझ लीजिए कि जो भी फूड आइटम्स या जो भी फूड मटेरियल, जैसे अनाज हो गया, फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स हो गया, एनिमल हस्बेंड्री से प्राप्त होने वाले प्रोडक्ट जैसे मिल्क हो गया या मिल्क रिलेटेड प्रोडक्ट्स हो गया या एग हो गए या मीट हो गए, इन सभी को हम फूड आइटम्स में कंसीडर करेंगे। तो फूड आइटम्स का किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा ह्यूमन के लिए यूज़ हो सकता है, किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें अवेलेबल हो सकती हैं खाद्य पदार्थ इंसानों के लिए, तो वो कौन सी मेथड हो सकती हैं जो फूड मटेरियल को प्रोटेक्ट करती हैं, उनको सड़ने से बचाती हैं, इस पूरे चैप्टर में हम यही पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो चूंकि स्पेक्ट्रम काफ़ी ब्रॉड है, मैं शुरुआत से बेसिक से शुरू करता हूं और बताने की कोशिश करता हूं कि Foodprocessing से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में किस तरह से आते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ जो चैप्टर में देख रहे हैं चीज़ें, आपने देखा है कि ये जो आपको फूड आइटम्स दिख रहे हैं ये डिब्बों के अंदर पैक हैं, एयर टाइट कंटेनर के अंदर पैक हैं। तो एयर टाइट कंटेनर के अंदर यदि हम फूड आइटम्स रख देते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक चलते हैं, उनकी सेल्फ लाइफ काफ़ी बढ़ जाती है। सबसे पहले फूड आइटम्स को सड़ने से बचाने के लिए इस तरह का मत फ्रांस के एक पर्सन है जिनका नाम है निकोलस एपर्ट, इन्होंने प्रस्तुत किया था। So that is why the reason we have to say father of Foodprocessing. तो khadya prasanskaran का जो पिता हैं, याद रखिएगा, निकोलस एपर्ट को कहते हैं। ये फ्रांस के साइंटिस्ट हैं और इन्हीं ने खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने के लिए सबसे पहले पैकेजिंग सिस्टम में एयर टाइट कंटेनर की अवधारणा प्रस्तुत की थी। इन्हीं ने सबसे पहले खाद्य पदार्थों को इस तरह से बंद कर कर हम प्लास्टिक बॉटल के अंदर या कांच की बॉटल्स के अंदर रख सकते हैं। इसी को कहते हैं कैनिंग इंडस्ट्री। तो कैनिंग इंडस्ट्री का भी फादर वही व्यक्ति है जो Foodprocessing का फादर है। अब यदि हम बात करें कि वो कौन सी खाद्य सामग्री है जो काफ़ी जल्दी से सड़ जाती है, काफ़ी जल्दी से ख़राब हो जाती है, और यदि वो जल्दी से सड़ जाएगी और ख़राब हो जाएगी तो प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूशन या इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन जो है खाद्य पदार्थों का नहीं हो पाएगा। तो याद रखिएगा, फल और सब्जियों की सबसे बड़ी खासियत है कि इनमें वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है और वाटर कंटेंट जाने के ज़्यादा होने के कारण बैक्टीरिया, वायरल और फंगल ग्रोथ होने के चांस वेजिटेबल्स में ज़्यादा होते हैं या फ्रूट्स में ज़्यादा होते हैं, जिस वजह से वो जल्दी खराब हो जाती हैं। लेकिन यदि हम कुछ ऐसा करें कि फूड प्रिजर्वेटिव वगैरह यूज़ करें, या कुछ ऐसी चीज़ें यूज़ करें, ऐसी मेथड यूज़ करें जिसमें हम फूड मटेरियल को सड़ने से बचाएं, तो निश्चित रूप में खाद्य पदार्थों को ज़्यादा लंबे समय तक हम सुरक्षित रख सकते हैं। तो Foodprocessing इंडस्ट्रियां हिंदुस्तान में बहुत अच्छे से क्यों फल फूल सकती हैं? फलों और सब्जियों के प्रोडक्शन में इंडिया सेकंड नंबर पर है। मतलब यहाँ Foodprocessing से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं वो ईजिली जो है बन सकते हैं और ईजिली ड्रॉ हो सकते हैं। अब यदि मैं चलूं आगे, खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने के लिए हम Foodprocessing यूनिट में कोशिश ज़्यादा करते हैं। यहाँ कुछ मेथड आपके सामने दी गई हैं जो Foodprocessing में फूड मटेरियल को रॉट होने से बचाती हैं। इसमें सबसे पहली जो मेथड होती है ऑयल और विनेगर के थ्रू। आपने देखा होगा कि अचार बनाते हैं तो अचार बनाने के टाइम पे हम उसमें ऑयल यूज करते हैं ताकि फंगल ग्रोथ जो है वो ना हो सके। और आपने जनरली देखा होगा कि जिस अचार या पिकल में ऑयल का अमाउंट कम हो जाता है उसमें फंगल ग्रोथ होनी शुरू हो जाती, फिर वो किसी लायक नहीं रह जाता। तो इस तरह से खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने के लिए हम ऑयल या विनेगर यूज कर सकते हैं। विनेगर यदि आप बोलेंगे तो एसिटिक एसिड यदि आपके माइंड में होगा तो जी नहीं, एसिटिक एसिड का एक्वस सॉल्यूशन विनेगर कहलाता है। मतलब वाटर का परसेंटेज 90 होना चाहिए और एसिटिक एसिड का परसेंटेज होना चाहिए 10, तब वो चीज कहलाएगी विनेगर। मतलब विनेगर का मतलब होता है एसिटिक एसिड का एक्वस सॉल्यूशन। दूसरी चीज होती है एयर टाइट कंटेनर के अंदर हम फूड मटेरियल को यदि रख दें तो फिर निश्चित रूप में वो सड़ते नहीं हैं। इसी को कहते हैं दरअसल में, या इसी प्रोसीजर को कहते हैं कैनिंग इंडस्ट्री। और कैनिंग इंडस्ट्री की शुरुआत मतलब डब्बा बंद या पैकेटों के अंदर फूड मटेरियल को रखते हैं या एयर टाइट कंटेनर के अंदर चीजों को रखते हैं तो वो सड़ती नहीं है। इस तरह से कैनिंग इंडस्ट्री की शुरुआत भी किसने करी थी? जो Foodprocessing का फादर है। कोल्ड ट्रीटमेंट, आपने देखा होगा कि फ्रिज वगैरह में जो टेम्परेचर होता है वो 4 डिग्री टू 5 डिग्री होता है, और इतने कम टेम्परेचर पर, मतलब काफी लोएस्ट टेम्परेचर है ये, सॉरी लोएस्ट टेम्परेचर पर या काफी कम टेम्परेचर पर बैक्टीरिया और फंगस इनकी ग्रोथ जो है वो प्रॉपर नहीं हो पाती है, या कई बार होती भी है ग्रोथ लेकिन इनके अंदर की जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है वो काफ़ी स्लो हो जाती है। तो बैक्टीरिया और फंगस की जो जैविक क्रियाएं होती हैं या बायोलॉजिकल प्रोसेस जो होती हैं वो स्लो हो जाती हैं या धीमी हो जाती हैं, जिस वजह से फूड आइटम की सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। मतलब फ्रिज के अंदर भी चीज़ें सड़ेंगी लेकिन जनरली बाहर रखने की तुलना में थोड़ी देर में सड़ेंगी, तो इसलिए ये चीज़ भी आपको याद रखनी है।
कुछ फूड मटेरियल ऐसे होते हैं जैसे मिल्क। मिल्क को हम हीट टेम्परेचर देकर या हीट मेथड देकर या टेम्परेचर मेथड देकर दूध को हम क्या करते हैं, खराब होने से बचाते हैं। और इसके लिए पाश्चराइजेशन मेथड किसने दी थी, आपको भी पता है, लुइस पाश्चर, जिन्होंने पाश्चराइजेशन मेथड में दो मेथड दी थी, एक तो लो टेम्परेचर मेथड, दूसरी हाई टेम्परेचर मेथड। एक और चीज होती है, याद रखिएगा, preservation of common salt. Salt ancient time में शुरू से यूज होने वाला फूड प्रिजर्वेटिव है, जिसको हमारे घर में शुरुआत से यूज किया जा रहा है चीजों को सड़ने से बचाने के लिए। इसी तरह से शक्कर में भी फूड प्रिजर्वेटिंग प्रॉपर्टी होती है और खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने के लिए हम यूज करते हैं। तो ये कुछ ऐसी मेथड हैं जिनके जरिए खाद्य पदार्थों को हम सड़ने से बचा सकते हैं, उनकी सेल्फ लाइफ बढ़ा सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट चीज है। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि वर्तमान समय में आपने देखा होगा कि चावल को यदि हम सड़ाते हैं तो निश्चित रूप में इडली बन जाती है, आटे को यदि हम सड़ाते हैं या मैदे को यदि हम सड़ाते हैं तो कहीं ना कहीं जलेबी, निश्चित रूप में आपने डोसा, वड़ा, इडली इनके बारे में सुना होगा। तो जो फूड मटेरियल चीजों को सड़ाकर बनाए जाते हैं, जैसे जलेबी नाम लिया या साउथ इंडियन डिशेस के मैंने नाम लिए, इनको कहते हैं फर्मेंटेटेड फूड, याद रखेंगे। और फर्मेंटेटेड फूड आइटम्स को हिंदी में कहते हैं प्रकण्वित भोज्य पदार्थ। तो फूड मटेरियल को जो सड़ाकर बनाए जाते हैं, प्रकण्वित भोज्य पदार्थ, ये जो हैं जिस प्रक्रिया द्वारा इनको सड़ाया जाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, किण्वन। मतलब किण्वन प्रक्रिया का मतलब होता है कि चावल, आटा और मैदा को ऑक्सीजन की एब्सेंस में सड़ाएंगे। तो एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा जिसे हम कहते हैं यीस्ट, वो दरअसल में अपने अंदर से जाइमेज एंजाइम निकालेगा और चावल, फ्लावर और मैदा जो है ये सड़ेगा और फिर इससे वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स जो हम बात कर रहे हैं फर्मेंटेड फूड, जैसे जलेबी हो गया, वड़ा हो गया, है ना, ये सब बना सकते हैं। तो ये जितने भी फर्मेंटेड फूड आइटम्स होते हैं, याद रखिएगा, इन्हीं को मेडिकल साइंस में कहते हैं प्रोबायोटिक। ये प्रोबायोटिक दरअसल में एक नया टर्म है और प्रोबायोटिक का मतलब होता है कि ऐसे फूड मटेरियल जो हमारे गट में जाकर इंटेस्टाइनल फ्लोरा में एडवांटेज बैक्टीरिया के नंबर को इंक्रीज करते हैं। मतलब हमारे पेट में एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम है लैक्टोबैसिलस, याद रखेंगे, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया हमारे पेट को बेहतर बनाने में मदद करता है। मतलब किसी तरह के पाचन संबंधी कोई विकार नहीं होते, गैस्ट्रिक डिसऑर्डर नहीं होते यदि लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया का नंबर हमारे गट में ज्यादा है।
इसी तरह से आपने विटामिन के का प्रोडक्शन करने वाले एक बैक्टीरिया का नाम सुना होगा जो लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाता है, कोलोन सेगमेंट में, जिसे हम कहते हैं इस्चीरिया कोलाई या ई कोलाई। तो याद रखेंगे ये हमारे लिए जो हैं ये फायदेमंद बैक्टीरिया हैं, ये हमें फायदा पहुंचाते हैं। जैसे ई कोलाई विटामिन के बनाता है, लैक्टोबैसिलस गैस्ट्रिक प्रॉब्लम नहीं आने देता है। तो जो प्रोबायोटिक होते हैं, फर्मेंटेड फूड मटेरियल जो होते हैं, याद रखेंगे ये लाभदायक या एडवांटेज बैक्टीरिया के नंबर को इंक्रीज करते हैं। इसी वजह से साउथ इंडियन लोगों का पेट जो है वो काफी कम डिस्टर्ब होता है। इस प्रोसेस के डिस्कवरर, जिसके जरिए हम फर्मेंटेड फूड आइटम्स को बनाते हैं, मतलब किण्वन प्रक्रिया के खोजकर्ता का नाम आप मुझसे बेहतर जानते हैं, लुई पाश्चर। और ये वही लुई पाश्चर हैं जिन्होंने सबसे छोटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म, एक बैक्टीरियल सेल जिसको पीपीएलओ कहते हैं या माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टम जिसको कहते हैं, जो पादप जगत का जोकर कहलाता है, आप ही के द्वारा खोजा गया था। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपने सुना होगा और ये आपको पता भी होगा, हाइड्रोफोबिया का टीका या रेबीज का टीका किसने बनाया, आप कमेंट करके जरूर बताएंगे। हालांकि ये क्वेश्चन आपको बन जरूर जाएगा। क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। Foodprocessing का अगर हम देखें कि मेन एम ये है कि जो किसान होता है, फार्मर होते हैं, वही दरअसल में अनाज मतलब ग्रेन्स, वही दरअसल में वेजिटेबल और फ्रूट्स का प्रोडक्शन करते हैं। उनके द्वारा कृषि में जो उत्पादित चीजें हैं, जैसे क्रिसल्स हो गए, जैसे फ्रूट्स हो गए और सबसे इंपॉर्टेंट चीज वेजिटेबल्स हो गई, तो ये जल्दी खराब ना हो, इस तरीके का कुछ हम व्यवस्था करें या इस तरीके का कुछ हम बंदोबस्त करें कि ये फूड आइटम्स को हम लंबे समय तक स्टोर करके रख सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचा सकें। ध्यान रखिएगा, मैं जो बात बोल रहा हूं, इंडिया जो है फल और सब्जियों के प्रोडक्शन में वर्ल्ड वाइड नंबर टू है, क्योंकि नंबर वन पोजीशन पर है चाइना। तो फूड आइटम्स को रॉट होने से बचाने के लिए आपने जनरली देखा होगा कि फलों के या तो जूस बना लिए जाते हैं या उनके जैम बना लिए जाते हैं। तो फ्रूट जूस या फ्रूट जैम जो जनरली बनाए जाते हैं वो इसी वजह से बनाए जाते हैं क्योंकि आपको भी पता है कि जो अमरूद होता है, है ना, वो निश्चित रूप में कुछ समय के बाद, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा वो पंद्रह से बीस दिनों में क्या हो सकता है, खराब हो सकता है। तो इसी वजह से अमरूद से हम क्या बना सकते हैं, जैम बना सकते हैं, या अमरूद से हम जेली बना सकते हैं और फिर इसको एक साल के लिए हम सुरक्षित रख सकते हैं। तो इस तरह से यदि हमने अमरूद से जेली बना दी और फिर आप उसे लंबे समय तक संरक्षित रख सकते हैं, इसी को कहते हैं जीवन प्रत्याशा बढ़ा देना, इसी को कहते हैं सेल्फ लाइफ को इंक्रीज करना। तो फूड मटेरियल को, जो रियल फ्रूट मटेरियल हैं या जो रियल फूड आइटम्स हैं वो जल्दी खराब हो सकते हैं। तो आप इस तरह से Foodprocessing चैप्टर में हम इन्हीं फूड आइटम्स को प्रसंस्कृत फूड आइटम्स में तब्दील करते हैं या इनको प्रोसेस फूड बनाते हैं और फिर इस तरह से इनकी लाइफ जो है वो इंक्रीज हो जाती है या सेल्फ लाइफ जो है वो बढ़ जाती है। कौन-कौन सी चीजें खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाती हैं, मतलब कौन कौन से वो इंग्रेडिएंट हैं जो फूड प्रिजर्वेटिव घटना में कारगर साबित होते हैं, या कौन-कौन से वो कारक होते हैं जो खाद्य परिरक्षक कहलाते हैं, जो खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाते हैं। तो यहाँ पूरी की पूरी एक टेबल दी गई है। आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो क्वेश्चन ये पूछा जाएगा इनमें से कौन फूड प्रिजर्वेटिव नहीं है। मतलब आपको पता ये होना चाहिए कि कौन-कौन सी चीजें खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाती हैं। तो शुरुआत से एंशिएंट टाइम से हमारे घरों में सोडियम क्लोराइड यूज हो रहा है। एसिटिक एसिड का एक्वस सोल्यूशन हमने पढ़ा, विनेगर कहलाता है। सबसे पहले खोजा गया विटामिन, आपको भी पता है विटामिन सी जिसको एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं। बेंजोइक एसिड और बेंजोइक एसिड का salt C six H five C double O N A, याद रखेंगे ये जितने भी फूड प्रिजर्वेटिव आपको दिखाई दे रहे हैं इसमें से भारत सरकार ने बेंजोइक एसिड के सॉल्ट सोडियम बेंजोएट को ये परमिशन दी है कि फूड आइटम्स में इसका यूज किया जा सकता है और ये किसी तरह का कोई भी हार्मफुल इंग्रेडिएंट या फूड प्रिजर्वेटिव मॉलिक्यूल नहीं है। इसी वजह से ज़्यादातर इंडस्ट्रीज में फूड आइटम्स को सड़ने से बचाने के लिए हम सोडियम बेंजोएट को यूज करते हैं। तो आपसे अगर कभी भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फूड मटेरियल को रॉट होने से बचाने के लिए किस फूड प्रिजर्वेटिव को हम यूज करते हैं, आंसर है सोडियम बेंजोएट। ये याद रखिएगा, मतलब इंडियन गवर्नमेंट ने भी इसको ऑफिशियली जो है वो ओके किया है। अब चलते हैं ऐसे दो क्वेश्चन की ओर जिनमें काफी ज्यादा स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है। सिर्फ कंफ्यूजन होता है इसलिए मैं बता रहा हूं, अदरवाइज चीजें आपको क्लियर है वो मुझे भी पता है। सबसे पहले आप देखिए, किसी भी फूड आइटम्स में, स्पेशली मैं बात कर रहा हूं फ्रूट की, कोई भी जो फ्रूट होता है याद रखेंगे, यदि उस फ्रूट से आपने, जैसे मान लीजिए मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया कि गुआवा, अमरूद, अमरूद से आप जूस भी बना सकते हो, अमरूद से आप जेली भी बना सकते हो। तो जब भी आप किसी भी फ्रूट से प्रोसेस फ्रूट प्रोडक्ट बनाते हो, जब भी आप किसी फल से प्रोसेस आइटम्स बनाते हैं या प्रसंस्कृत फल उत्पाद बनाते हैं, उनको दरअसल में एफपीओ मार्क दिया जाता है। मतलब एफपीओ मार्क जो है याद रखेंगे वो इनको दिया जाता है, फ्रूट जूस को दिया जाता है या फ्रूट जेली को दिया जाता है। किसी फ्रूट को पर्टिकुलर एफपीओ मार्क नहीं देते हैं।
याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाता है कि जितने भी प्रसंस्कृत फल उत्पाद हैं, या फल उत्पादों का मतलब है fruit juice, fruit jam, squash या अचार, इनको दरअसल में एफपीओ का मार्क या एफपीओ का साइन दिया जाता है। जैसे आप लोग पूछते होंगे ट्रॉपिकाना, तो ट्रॉपिकाना में आपने देखा होंगे डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट जूस होते हैं, तो किसी एक फ्रूट को एफपीओ मार्क नहीं देते हैं, फ्रूट का जो जूस होता है उसको एफपीओ मार्क देते हैं। तो ये चीज आप जरूर याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसी में स्टूडेंट को काफी कंफ्यूजन होती है कि आज के समय में गवर्नमेंट जो है ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर को या ऑर्गेनिक जो खेती है, फार्मिंग है, उसको काफी प्रमोट कर रही है। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि जैविक खेती का मतलब होता है कि जो केमिकल पेस्टिसाइड्स होते हैं, जो केमिकल फर्टिलाइजर्स होते हैं, मतलब केमिकल्स की एंट्री लगभग ना के बतौर, लेकिन ये प्रैक्टिकली अभी पॉसिबल नहीं है। किसानों से स्पेशली सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट ये स्टेटमेंट कह रही है कि आप जितना कम से कम अपने खेतों में केमिकल फर्टिलाइजर यूज करोगे उतना बेहतर होगा आपके सॉइल की फर्टिलिटी के लिए। तो किसान जितना कम यूज करेंगे केमिकल फर्टिलाइजर या किसान जितना कम यूज करेंगे रसायन, उतनी ही बेहतर होगी सॉइल। तो इसीलिए आज के समय पे किसानों ने, मतलब कुछ किसानों ने ये श्योर कर दिया कि जो भी हम चीजें प्रोड्यूस करेंगे, जैसे हम जो भी अनाज उगाएंगे, जो भी वेजिटेबल उगाएंगे, जो भी फ्रूट उगाएंगे, हम एक भी उसमें केमिकल्स मतलब यूरिया, डीएपी, डीडीटी, गैमेक्सिन, बोर्डो मिक्सचर, मतलब इन केमिकल्स को हम बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे या बहुत कम यूज करेंगे। इस फार्मिंग को कहते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग या इसे कहते हैं जैविक खेती। याद रखेंगे ये चीज। तो यदि आप ऐसा कोई प्रोडक्ट उगाते हैं या ऐसा कोई प्रोडक्ट बनाते हैं जो ऑर्गेनिक फार्मिंग के जरिए बना हो, जिसमें लीस्ट बहुत कम जो है केमिकल फर्टिलाइजर या केमिकल्स यूज किए गए हों, ऐसे प्रोडक्ट को हम देते हैं इंडिया ऑर्गेनिक का दर्जा। और इंडिया ऑर्गेनिक फूड आइटम्स जो होते हैं इनको 2000 से मार्क दिया जाना शुरू कर दिया है। तो ज्यादातर लोग इन दो में कंफ्यूज रहते हैं कि फूड फ्रूट को नहीं, याद रखेंगे फ्रूट जूस या कि फ्रूट जेम, मतलब फल से संबंधित प्रसंस्कृत उत्पादों को एफपीओ मार्क देंगे, ये याद रखेंगे आप। लेकिन यदि मैं आपसे पूछूं कि कोई ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है जो केमिकल की हेल्प से नहीं बनाया गया है, उसको इंडिया ऑर्गेनिक का दर्जा दिया जाता है। और ये मार्क दिए जाने की परंपरा की शुरुआत कब से हुई है? 2000 से।
अब इसके जस्ट बाद जो सामने आप देख रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सरकार कांग्रेस की है, जो व्यक्ति हैं वो बहुत कम बोलते हैं, लेकिन वो जब बोलते हैं बम बोलते हैं। मैं बात कर रहा हूं मनमोहन सिंह की। मनमोहन सिंह के टाइम पे ही the food safety and standard act 2006 आया था। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम कब आया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2006 में आया था, ये आप सबको पता है। लेकिन आप एक चीज जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन एक कदम आगे बढ़ के आपसे पूछेगा कि इस एक्ट पर जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने सिग्नेचर कब किए थे, तो आंसर है 23 अगस्त 2006। और इस समय जो पीएम हैं वो निश्चित रूप में मनमोहन सिंह हैं। और इसी के कारण ही, मतलब एफ एस एस ए याद रखेंगे, खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम, मतलब food safety and standard act को ही दरअसल में शॉर्ट में एफ एस एस ए कहते हैं। एफ एस एस ए के कारण ही फसाई आया था। अब ये फसाई क्या है, चलिए आगे की स्लाइड में इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो अब अगर कोई आपसे पूछे कि फसाई क्या है, तो पहले आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट ये वर्ड देख लीजिए, हालांकि आपको ये तो बहुत अच्छे से याद होगा, इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट को तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। The food safety and standard authority of India, याद रखेंगे ये फसाई हैं। फसाई का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, याद रखेंगे 5 सितंबर 2008 को एन एस एस ए, इस एक्ट के कारण जो आपने पहले पढ़ा एफ एस एस ए जो 2006 में आया था, इस एक्ट की वजह से ही, यहां एन लिख दिया, माफी चाहता हूं, एफ एस एस ए 2006 में जो एक्ट आया था, इसी एक्ट के कारण दरअसल में एक ऐसी बॉडी बनानी पड़ी जो खाद्य पदार्थों में मानकों की जांच करेगी। जैसे आपने कुछ समय पहले मैगी को सुना होगा कि मैगी में मोनोसोडियम ग्लूटामेट के ट्रेसेस पाए गए हैं। अभी कुछ समय पहले मैकडोनल्ड्स के प्रोडक्ट के को जो फसाई ने नोटिस भेजा है कि आपके प्रोडक्ट में जो है, जो क्वांटिटी लास्ट में दी जाती है वो क्वांटिटी से ज़्यादा इंग्रेडिएंट पाए जा रहे हैं। तो इस तरह के फूड मटेरियल्स में या फूड आइटम्स में जो भी इंग्रेडिएंट आप यूज़ कर रहे हैं वो कहीं हार्मफुल तो नहीं है ऑडियंस के लिए या पब्लिक के लिए। मतलब फूड आइटम्स में अल्ट्रेशन की, उनकी प्योरिटी की जांच करने के लिए दरअसल में एक, एक कमेटी बनाई गई है, या अपन मान सकते हैं कि यही दरअसल में वो स्टैंडर्ड अथॉरिटी बनाई गई है जो खाद्य पदार्थों में मिलावट की जांच करती है। तो आप याद रखेंगे 5 सितंबर 2008 को बनाया गया। दूसरा क्वेश्चन है कि इसका मुख्यालय कहां पर है? निश्चित रूप में दिल्ली में है।
किस कारण से बनाया गया ये मैंने आपको अभी अभी बता दिया। आपको याद ये रखना है कि बना है 2008 में, लेकिन वर्किंग शुरू करी है 2011 से। 2011 से फसाई ने खाद्य पदार्थों में मिलावट की चेकिंग करनी स्टार्ट करी है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये दो चीजें आप जरूर याद रखेंगे। लेकिन आपसे कभी भी अगर क्वेश्चन आएगा कि फसाई का स्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, तो 5 सितंबर 2008 इज द राइट आंसर। लेकिन फंक्शनिंग स्टार्टअप कब से किया है? 2011 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखेंगे आप। एक क्वेश्चन आता है राइट टू फूड, हर व्यक्ति को भोजन का अधिकार है। कहने का सीधा सा मतलब है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो है 2013 में आया था और इसी को कहते हैं राइट टू फूड, मतलब भोजन का अधिकार। आपने देखा होगा जनरली शादी और पार्टीज में अब खाना जो है आप फेंक नहीं सकते हैं, या एक व्यक्ति को वहां अपॉइंट किया जाता है कि कोई भी व्यक्ति जो है जरूरत से ज्यादा ना ले। तो ये सब चीजें जो हैं ये कब से आई हैं? ये आई हैं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के बाद से, क्योंकि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया का नंबर बहुत ज्यादा पिछड़ा है। कई केसेस में तो हम अपने पड़ोसी देश श्रीलंका और मालदीव से पीछे चले जाते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। चलते हैं इंपॉर्टेंट चीज, देश में रहने वाले हर एक व्यक्ति को जो फूड है मतलब भोजन है वो प्राप्त करने का अधिकार है। इसके लिए संसद ने 2013 में एक ऑर्डिनेंस पास किया था। वो ऑर्डिनेंस के कारण ही राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम याद रखेंगे 2013 में आया था। और इसी 2013 के इसी एक्ट को दरअसल में राइट टू फूड एक्ट कहते हैं। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये चीज आप जरूर याद रखिएगा कि हर व्यक्ति को भोजन मिलना ही मिलना चाहिए या हर व्यक्ति तक खाने की थाली पहुंचाना ही होगा सरकार को, ये उनकी एक नैतिक और व्यक्तिगत जवाबदारी भी है। इस एक्ट से ये चीज एकदम क्लियर हो जाती है। और इसी वजह से आज के समय पे आप देख रहे होंगे कि राशन की दुकानों में वो 2 रुपए किलो गेहूं और 3 रुपए या 4 रुपए किलो जो चावल वाली चीजें हैं, है ना, या 1 रुपए या 2 रुपए जो भी चावल मिल रहा है वो इसी की वजह से है। मतलब चावल और गेहूं इतना सस्ता जो किया गया ये इसी की वजह से कि समाज में रहने वाले वो लोग भी भरपेट भोजन कर सकें या उनको भी भोजन मिल सके जो दिन रात कड़ी मेहनत करते हैं और उसके बावजूद भी उनके हिस्से में कुछ नहीं आता है। अगला जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा यदि आपने Foodprocessing चैप्टर पढ़ा होगा। सिर्फ इसका मकसद आपको बताना है। जैसे मैं आपसे पूछूं, गवर्नमेंट एक स्कीम लेकर आई थी, आपने सुना होगा किसान संपदा योजना। किसान संपदा योजना का मेन मोटिव यही है कि किसान ज्यादा से ज्यादा फूड आइटम्स का प्रोडक्शन करें उनके फूड आइटम्स को सीधे बाजार में ना भेजकर एक बीच में एक इंडस्ट्री होगी जहां भेजा जाएगा, जहां फूड को प्रोसेस किया जाएगा। जैसे मिल्क से मिल्क रिलेटेड प्रोडक्ट बनाए जाएंगे, गेहूं से आटा बनाया जाएगा, गेहूं से बिस्किट बनाए जाएंगे, इसी तरह से आटे से नूडल्स बनाए जाएंगे, सब्जियों को बेहतर पैकिंग के साथ में मार्केट में फिर उतारा जाएगा। फिर इस तरह से जो भी फल और सब्जियां हैं उनके जूस बनाया जा सकते हैं, सब्जियों के चिप्स वगैरह बनाए जा सकते हैं। तो इसी किसान संपदा योजना से दरअसल में मेगा फूड पार्क की जो अवधारणा है वो एकदम क्लियर हुई है। तो आपने सुना होगा कि गवर्नमेंट जो है अब खुद किसानों के पास जाके उनसे फूड आइटम्स खरीद रही है, processing centre, industrial areas, food park में लेकर आ रही हैं, वहां उस फूड आइटम को बेहतर प्रोसेस किया जाता है, देन फिर मार्केट में लाया जाता है। मतलब किसान और मार्केट के बीच की दरअसल में कड़ी होती है मेगा फूड पार्क। किसान संपदा योजना सबसे बड़ी वकालत करती है कि देश की यदि भुखमरी को मिटाना है और किसानों की आर्थिक स्थिति या इकोनॉमिक कंडीशन को बेहतर करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा फूड पार्क जो हैं वो बनाने होंगे। तो क्वेश्चन आज भी वही पूछा जाता है कि इंडिया का पहला मेगा फूड पार्क कौन सा है। याद रखेंगे इंडिया का पहला मेगा फूड पार्क जो है वो आंध्र प्रदेश के चितूर में श्रीनी मेगा फूड पार्क है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि India first mega food park क्या है और श्रीनी पार्क यदि ना हो तो आप याद रखेंगे पतंजलि मेगा फूड पार्क जो हरिद्वार में है, ये आंसर राइट होगा, क्योंकि इन दोनों के बनने का ईयर एक ही है, जिस वजह से दरअसल में ये दोनों के दोनों राइट आंसर हो जाते हैं। लेकिन आपको जब भी क्वेश्चन आएगा कि इंडिया का फर्स्ट मेगा फूड पार्क क्या है, तो यदि श्रीनी नहीं देगा तो पतंजलि देगा, और पतंजलि यदि नहीं देगा तो श्रीनी देगा। तो ये चीज मैंने आपको पहले ही बता दी, कंफ्यूज करने के लिए नहीं, रियलिटी बताने के लिए। अगर आपको इंडिया का पता चल गया है कि इंडिया में पहला मेगा फूड पार्क कौन सा है, तो MP का पहला मेगा फूड पार्क कौन सा है ये आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। और स्पेशली कॉम्पिटिटिव एग्जाम तो यहां तक पूछते हैं कि MP का पहला मेगा फूड पार्क जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में, अच्छे से देख लीजिए, खरगोन डिस्ट्रिक्ट में। कौन सी तहसील में? कासरवाड़ तहसील में। कौन से गांव में? पनवा गांव में। डेट आपको याद रखनी है 12 फरवरी 2016 को। और इस मेगा फूड पार्क का नाम था इंडस। क्योंकि इंडस कंपनी एक प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है, उसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है। तो ये सारी चीजें जिसको मैंने मार्क करी, ये कॉम्पिटेटिव पूछ चुके हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कि पहला MP का जो मेगा फूड पार्क है उसका उद्घाटन किसने किया था। अच्छे से देख लीजिए, व्यक्ति का नाम है हरसिमरत कौर बादल। इन्होंने दरअसल में इसका क्या किया था, उद्घाटन किया था।
अब यदि मैं बात करूं, ऐसा कौन सा स्टेट है जिसने ऑर्डिनेंस पास किया है विधानसभा में कि खाद्य पदार्थों को सड़ने से बचाने के लिए यथासंभव हम मदद करेंगे। मतलब कोई भी खाद्य पदार्थों को जबरदस्ती बर्बाद और ज़ाया अब नहीं किया जाएगा, क्योंकि हिंदुस्तान में जो अनाज या जो फूड आइटम्स ऐसे ही बर्बाद हो जाते हैं सही रखरखाव में ना होने के कारण, या आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट बहुत सारा अनाज खरीद लेती है और वो निश्चित रूप में सोसाइटी वगैरह में बाहर पड़ा होता है, कई अनाज के जो बोरे होते हैं जिनको चूहे खाली कर देते हैं और कई जो है मौसम की मार के कारण वैसे ही खराब हो जाते हैं। तो अब गवर्नमेंट स्पेशली सबसे पहली जो गवर्नमेंट है, अच्छे से देख लीजिए, यही हमारा क्वेश्चन का आंसर है, छत्तीसगढ़ दरअसल में वो पहली गवर्नमेंट है जिसने खाद्य सुरक्षा कानून लेकर आया है और इस कानून के आ जाने से अब फूड मटेरियल का वेस्टेज नहीं होगा। गवर्नमेंट इस संदर्भ में यथासंभव कोशिश करेगी और जब जो भी खाद्य पदार्थ या जो भी फूड आइटम्स बाहर रखा होता है उसके लिए अब गवर्नमेंट कोल्ड स्टोरेज के बड़े-बड़े प्लॉट जो हैं वो बनाने की योजना की तरफ भी है। इस 2012 में इस कानून के पास होने के बाद निश्चित रूप में छत्तीसगढ़ की जो आर्थिक हालात हैं और राइट टू फूड जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा है सिर्फ इसी योजना के स्टार्टअप से या इस कानून के आने से। तो छत्तीसगढ़ देश का पहला स्टेट है, याद रखिएगा, जिसने खाद्य सुरक्षा कानून मतलब फूड सिक्योरिटी एक्ट लाया था। कब? 2011 में। आज का सबसे इंपॉर्टेंट और आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन, आपने सुना होगा ऑपरेशन या ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में सुना होगा। तो ग्रीन रेवोल्यूशन का मेन मतलब कि जो फूड आइटम्स होते हैं जैसे गेहूं और चावल, जो अनाज होते हैं, जो ग्रेन्स होते हैं, उनके प्रोडक्शन को इंप्रूव करना था। इसी से मिलता जुलता काफी हद तक ऑपरेशन ग्रीन्स है। ऑपरेशन ग्रीन जो है इसको संचालित कौन सी मिनिस्ट्री करती है, यही आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आपको याद रखना है कि फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री जो होती है वो दरअसल में ऑपरेशन ग्रीन को संचालित कर रही है और इस ऑपरेशन ग्रीन के तहत ये तीन स्पेशल जो वेजिटेबल हैं याद रखेंगे, टोमेटो, दूसरा ऑनियन और तीसरा है पोटैटो। इनको दरअसल में ज्यादा से ज्यादा किसानों से लेकर इनको मेगा फूड पार्क में पहुंचाना, फिर इनसे ज़्यादा से ज़्यादा चिप्स बनाना, इनसे ज़्यादा से ज़्यादा जैम बनाना, इनसे ज़्यादा से ज़्यादा जूस बनाना, ये सबसे इंपॉर्टेंट पहलू हैं। तो अब यदि आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछे कि ऑपरेशन ग्रीन्स जो हैं इनके तहत किस चीज़ के प्रोडक्शन पर ध्यान दिया जा रहा है या किसके जरिए ज़्यादा से ज़्यादा फूड आइटम्स बनाने के लिए कहा जा रहा है, तो टमाटर। तो आपने टमाटर में जरूर सुना होगा कि इसका जो रंग होता है वो किसके कारण होता है, लाइकोपिन के कारण। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। और ये लाइकोपिन जो है यह आंखों की ज्योति बढ़ाने के लिए बहुत अच्छी चीज होती है।
प्याज की यदि हम बात करें तो आप में से ज्यादातर लोगों को लगता होगा कि प्याज जो है वो जड़ है, जबकि प्याज जो है याद रखिएगा प्याज तना है, और तना में भी सल्क कंद के अंतर्गत इसको रखा जाता है, क्योंकि प्याज में मतलब अनियन में स्केली लीव्स होती हैं। आलू यदि हमें पूछूं आपसे तो आलू दरअसल में एक स्टेम है, अंडरग्राउंड स्टेम है, और इसी को दरअसल में आलू को कहते हैं ट्यूबर। ट्यूबर का मतलब होता है कंद। तो इस तरह से ये तीन चीजें जो है वो आपको याद रखनी है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, यहां पर एक लास्ट स्लाइड है, ये मेरे से छूट गई, मैं यही आपको बता दे रहा हूं। आपने अक्सर करके देखा होगा कि एक पर्टिकुलर सीजन में जैसे ज्यादातर जो फ्रूट होते हैं, जैसे केले वगैरह हो गए, आम वगैरह हो गया, ये एक पर्टिकुलर सीजन में इनका बहुत ज्यादा नंबर आता है, स्पेशली गर्मी में। और आम और केले को तो क्लाइमेटिक फ्रूट का हम पेयर भी बोलते हैं, क्लाइमेटिक फलों का जोड़ा भी कहते हैं आम को और केलों को। तो जनरली एक पर्टिकुलर सीजन में इनको तोड़ लिया जाता है, कोल्ड स्टोरेज में इनके नंबर को रख दिया जाता है, और फिर समय समय पर इनके खेप को निकाल कर, मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, कैल्शियम कार्बाइड पाउडर जो है वो छिड़का जाता है। और कैल्शियम कार्बाइड पाउडर के साथ साथ में वाटर जो है उसके कुछ ड्रॉपलेट डाले जाते हैं इन अनराइप फ्रूट के ऊपर। तो जैसे ही कैल्शियम कार्बाइड पाउडर और वाटर पड़ेगा इन अनराइप फ्रूट के पास, तो फिर एक गैस होती है जिसको कहते हैं C H triple bond C H, इसको कहते हैं एसिटिलीन गैस। और एसिटिलीन गैस के कारण ही आम और केला जो है, मतलब ये जो फ्रूट हैं, ये पक जाते हैं, ये राइप हो जाते हैं। तो आपसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन से पाउडर को यूज करते हैं? आंसर है कैल्शियम कार्बाइड। लेकिन यदि मैं आपसे पूछूं कि कच्चे फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस को यूज किया जाता है, तो कच्चे फलों को पकाने के लिए आज के समय पर एक गैस यूज कर रहे हैं C H two double bond C H two. तो C H two double bond C H two, इसे ही कहते हैं एथीन, या इसे ही कहते हैं, आपने सुना भी होगा, इसी को एथ, दो कार्बन परमाणु वाला एथ और बड़ी तो एथीन। तो याद रखेंगे ये एथीन जो गैस है इसी के जरिए कच्चे फलों को हम पकाते हैं। तो Foodprocessing चैप्टर यहां हमारा होता है पूरी तरह से कंप्लीट और क्लोज। इसमें जो मेन चीजें आपको याद रखनी है कि गवर्नमेंट की जो भी एक्ट बनाए गए हैं, ये इस तरह की चीजें कि कौन से स्टेट ने Foodprocessing से रिलेटेड कौन सा एक्ट बनाया था, आपको ये जरूर याद रखने हैं। जैसे एट अ करंट टाइम में कितने मेगा फूड पार्क हैं, 42 मेगा फूड पार्क हैं। इंडिया में कितने मेगा फूड पार्क हैं, तो इंडिया में याद रखिएगा जो 42 मेगा फूड पार्क हैं, MP में कितने मेगा फूड पार्क हैं और फूड पार्क कितने हैं, 7, मनेरी में कौन सा है, ये सारी चीजें आपको इसमें याद रखनी है। और स्पेशली Foodprocessing से जो क्वेश्चन आएंगे वो एकदम बिल्कुल सिंपल आएंगे, इसलिए आप इस चैप्टर को बिल्कुल शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर पढ़ लीजिएगा और इसके करंट अफेयर से जरूर आप अवेयर रहिएगा। तो इस तरह से आज का सेशन हम यहीं करते हैं पूरी तरह से एंड। मिलेंगे कल। Thank you.